हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Target Govt Post में। दोस्तों बीएड से जुड़ी हर जानकारी के लिए आप लोग जुड़ सकते हैं नीचे दी गई रेड कलर की सब्सक्राइब बटन दबा करके और बगल में दिए बेल आइकन को ऑल करके प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। और इससे पहले कि अगर कोई भी आपको कोई डाउट्स है, कुछ भी देखना है, तो 2019 का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ था उसके रिगार्डिंग जितनी भी स्टेप बाय स्टेप जो भी होता है प्रोसेस, उसको लेकर के सारी की सारी वीडियोस अपलोडेड है। आप जाकर के प्लेलिस्ट में 2019 का यूपी बीएड 2019 का देख सकते हैं। बाकी मैं आपको हर समय जो है आगे से आगे बताते चल रहा हूँ क्या क्या स्टेप होते हैं, कैसे क्या होना होता है। और यहाँ पर आपका क्या है कि परीक्षा तिथि 9 अगस्त थी, तो 9 अगस्त के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो पिछले वर्ष के अकॉर्डिंग इस बार काम थोड़ा पहले से जो है कि स्पीड में होना चाहिए कोविड नाइन्टीन को लेकर के, क्योंकि आप देख ही रहे हैं कि समय बहुत हो चुका है और इसी प्रकार से अगस्त, सितंबर और आपका जाकर के अक्टूबर में काउंसलिंग का प्रोसेस हो पाएगा। तो यहाँ पर देखिए क्या बताने वाले हैं, बताने ये वाले हैं कि पहले आपका रिजल्ट आएगा या आंसर की। तो पहले हम आपको ये बता दें कि आपका आंसर की आएगा, आंसर की के साथ साथ में आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो भी आएगा, ठीक है। तो आप ये ध्यान रखें कि आपकी आंसर की और क्वेश्चन पेपर जो है वो आपकी साथ में आने वाली है, ठीक है। अब यहाँ पर बात करेंगे जब आंसर की और क्वेश्चन पेपर आएगा तो उसके बाद आपको क्या करना होगा, तो उसके बाद आपको ऑब्जेक्शन का ऑप्शन आएगा। ऑब्जेक्शन आप कर पाएंगे तब ही जब आपको पूरा पूरा कंफर्म हो कि ये क्वेश्चन आपका रॉन्ग है। जैसा कि हिंदी में कुछ क्वेश्चंस थे जिस पे गलती थी, पेपर में ये न्यूज़ अपडेट आई थी, आप लोगों को मिल गई थी, ठीक है ना। तो कुछ क्वेश्चंस में गलतियां थी, तो इनको लेकर के भी हम आगे चर्चा करना चाहेंगे, लेकिन हम आपको ये बताने वाले हैं कि परेशान ना हो आप। आंसर की और प्रोसेस को लेकर के मैंने एक वीडियो अपलोड कर दी थी कि आपका जो है आ, एग्ज़ाम हो गया है, एग्ज़ाम के बाद में क्या-क्या प्रोसेस होते हैं, तो उसको लेकर के एक वीडियो अपलोडेड है, आप देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हम आंसर की डेट बात करेंगे, ऑब्जेक्ट जो ऑब्जेक्शन है उसकी डेट बात करेंगे, ठीक है। तो भैया आंसर की और आपका क्वेश्चन पेपर की साथ ही साथ में ऑब्जेक्शन डेट भी आएगी, लेकिन ऑब्जेक्शन डेट केवल होती है 2 से 3 दिन के लिए, ठीक है। आप उन 2 से 3 दिन में अपना मैच, अपनी आंसर की मैच कर लें और आंसर की मैच करने के बाद में अपने अकॉर्डिंग आपको लगता है कि ये गलत है तो उसको उस पर आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। ऑब्जेक्शन कैसे करते हैं उसको लेकर के भी 2019 वाली वीडियो आप देख सकते हैं, नहीं तो फिर मैं आपको अब इसी अपडेट देते रहूँगा, ठीक है, इसकी अपडेट दे दूंगा। चलो जब ऑब्जेक्शन होगा तो मैं बता दूंगा कैसे क्या करना है। तो यहाँ पर देखो भाई आंसर की डेट और ऑब्जेक्शन और आपका क्वेश्चन पेपर डेट, तो ये लगभग आपका आ जाता है परीक्षा तिथि के एक सप्ताह के बाद। तो एक सप्ताह के बाद अगर देखेंगे तो ये आपका सैटरडे संडे ये इधर हो गया, मतलब ये आपका इंडिपेंडेंस डे हो गया और संडे हो गया। तो इसको लेकर के हम ये मान के चलते हैं कि 10 दिन लगभग लग जाएगा और आपका ये जो है आंसर की और ऑब्जेक्शन के लिए और क्वेश्चन पेपर आपका आ जाएगा आपके लॉगिन पेज पे, ठीक है। सबके लॉगिन मतलब आप लॉगिन करोगे उसमें ऊपर जो ऑप्शंस दिए होते हैं, जैसे एप्लीकेशन आपका ओपन होता है, एडमिट कार्ड ओपन होता है, ठीक है ना। इस तरह से आप देख पाएंगे, डाउनलोड कर पाएंगे, ऑब्जेक्शन कर पाएंगे। अब बात यहाँ पर ये करेंगे कि रिजल्ट डेट, रिजल्ट डेट जो है आपकी वो 9 सितंबर है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखेंगे। बाकी अगर कोई समस्या है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछेंगे। बाकी बहुत सारी वीडियोज़ अपलोडेड हैं, आप देख सकते हैं, कोई भी डाउट है तो भी, ठीक है। जय हिंद और हैप्पी इंडिपेंडेंस डे सभी को।